अपना YouTube चेडल डिलीट ओने से बचा लो हाँ दोस्तो दोस्तो देखिए मेरा YouTube चेडल YouTube ने रिमूव कर दिया और पूरा content भी रिमूव कर दिया मैं जब रात को सोया अपनी चैनल को देखकर तो दोस्तो उस समय मेरा चैनल एक्तम सही था मैंने अपने वीडियो भी देखे एक्तम सही था दोस्तों देखिए अरेस लाइव की नाम से मैंने यूटुब चैनल वनाया था अरेस लाइव की नाम से और आप देख सकते हैं जम सुबह जगा दोस्तों साम को मैंने वीडियो अपलोड किया था एक और जम मैं सुबह जगा तो मैं देगा देखिए हरेस लाइब भी हैव रूमूब डियोर चैनल प्रों यूटूब आप देख सकते हैं अगर कोई व्यक्ति मेहनत कर रहा हो अपनी यूटूब चैनल पर कई दिनों से और अचानक वह सुबह जगे उससे पता चले कि उसका कि कहीं आप दो नहीं कर रहे जिसकी बज़े से आपका भी यूटूब चैनल कभी भी डिलीट हो सकता है तो वीडियो को कम्पलीट देखना इनके द्वार एक आया रहा है कि आपने अमारी पॉल्सी का उलंगन किया है तो इनोंस आप तरीके से हम कहा है कि आप बार बार हमा मेरा हुआ सारा कॉंटेंट यूटूब से रिमूब कर दिया जो कि बड़ी मेहनत से मेहनत डाला था आप लोगों को पता है कि यूटूब वीडियो सूट करना या पर उसकी एडिटिंग करना और अच्छे तरीके से लोगों को दिखाना कितनी मेहनत लगती है और यूटू करते हैं अगर आप भी उस गलती को करते हैं तो आपका भी यूटूब चैनल कभी भी डिलीट हो सकता है दोस्तों यहाँ वीडियो उन सभी लोगों के लिए जो कि नए यूटूबर से चाहे आपके लाखों में सब्सक्राबर हो चुके हैं आप लोगों के लिए भी है क्यो होना ओ यूटूबर उसका भी यूटूब चैनल डिलीट हो जाएगा दोस्तों आपने अकसर देखा होगा कि यूटूब पर कई ऐसे यूटूबर सें जिनके मिलेन में सब्सक्राबर थें किसी के 3 मिलेन किसी के 1 मिलेन और किसी के 4 मिलेन तक थें उनके भी यूटूब चैन दोस्तो इस वीडियो को complete देखिए, कहीं आप अगर इस गलती को कर रहे होंगे, तो आप उस गलती को सुधार सकते हैं, और अपनी YouTube चैनल को बचा सकते हैं, अगर आपने भी ये तीन गलतियां की, चाहें आपका YouTube चैनल कितना भी पुराना हो, चाहें आपने कई वीडियों ड जिसकी बज़े से YouTube चैनल को डिलीट कर देता है, कॉंटेंट को रिमूव कर देता है, तो दोस्तो इस वीडियों को complete देखिए, एक भी स्टेप को छोड़िये मत, बरना आप किसी ऐसी चीज को मिस कर देंगे, जिसकी बज़े से आपको बहुत बड़ी परिसानी उठानी उसे लोग ऐसी हैं, जो कि कई महीने से महनत करते हैं, लेकिन YouTube पर यह ध्यान नहीं दे पाते हैं, कि हमने अपने YouTube चैनल के लिए आकरकार कौन सी कैटिगरी सेलेक्ट की है, YouTube के सेटिंग में जाकर, दोस्तो इस चीज को भूल जाते हैं, बस बेतों यही सोचते हैं, साइध क करना होता है, तो दोस्तों, आपको एव बात समझ में आगी होगी, किस तरीके से आपको कैटिगरी सेलेक्ट करना है, अब देख सकते हैं, इसी परकार से आपको केटिगरी सेलेक्ट करना होता हैं, तो दोस्तो आपको इव बात समझ में आगी होगी किस तरीके से आपको category求 rock करना है आप देख सकते हैं चैनल की यूट्यूचरस टूडियो में आना है लेप साइर्ट में आपको सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको अपलोड डिपॉल्ट्स में आना है इसमें आने के बाद आपको एडवांस सेटिंग में आना है एडवांस सेटिंग में आने के बाद दोस्तों आपको अपनी कैटिगरी चुननी है देखिए यहाँ पर आपको category दिखाई दे रही है यही category मैं अपने वीडियो technology के डालता हूँ तो मैंने science and technology सेलेक्ट किया हुआ है अगर आप कुछ अन्य category में content डालते हो जैसे कि entertainment, comedy, education, film and animation, gaming, music या पिर इसके अलावा और कुछ तो दोस्तों आप उसी परकार से अपनी category सेलेक्ट करें अगर आप कोई blog बगरा डालते हो तो वही people and blogs डाल सकते हो इसमें सेलेक्ट कर सकते हो अगर आप Sports बगरा के वीडियो बनाती हो तो आप Sports से सेलेक्ट करना है अगर आप Travels के बनाती हो तो Travels सेलेक्ट करना है यानि कि आप जिस परकार का Content डाल तो उसी परकार से आपकी Category भी सेलेक्ट होना चाहिए अब बहुत लोग ये सोचरों कि आखिरकार इसमें क्या होगा इस बज़े से क्या YouTube चैनल डिलीट करेगा दोस्तो अगर आप Technology के वीडियो डाल रहे हो और आपकी Category उसमें सिलेक्ट है News की या पर कोई ऐसी Category सिलेक्ट है जो कि इससे कोई मेंच नहीं खाती तो दोस्तो इस बज़े से भी आपका YouTube चैनल डिलीट हो सकता है कभी भी यहाँ दोस्तो सबसे बड़ी गलती होती है क्योंकि आपने Category किसी और की चुनी और आप Content कुछ और डाल रहे हो दोस्तो दूसरी सबसे बड़ी गलती जो कि अधकान सी YouTubers करते हैं क्योंकि YouTube के अंदर सेटिंग के अंदर दोस्तो एक Option दिया हुआ है जो कि है 18 प्लस को लेकर यानि कि उसमें दो Option दिये हैं एक Option दिया होता है कि क्या आप बेडियो बच्चों के लिए बना रहे हैं या पर आपका बेडियो बच्चों के लिए नहीं है इस परकार से आपने सेटिंग देखी होगी या नहीं देखी होगी दोस्तो यहाँ चीज बहुत ही बड़ी है अगर आप 18 प्लस कोंटेंट डाल रहे हैं या पर कुछ ऐसी चीज़े डाल रहे हैं जो कि 18 साल से कम उमर के बच्चे नहीं देख सकते हैं दोस्तो 18 साल से अधिक उमर के लोग देख सकें ऐसे content डाल रहे हैं तो यहाँ आपके लिए पहुत ही important है अगर आप 18 plus content डाल रहे हैं कुछ बड़ी ऐसी बाते बता रहे हैं जो की बड़े लोग समझ सकें तो दोस्तो यहाँ option बहुत ही जरूरी है आप लोगों के लिए डिलीट हो जाएगा पता भी नहीं चलेगा आप सुबह जब जागोगे तो आपको अपनी Gmail ID में सिर्फ एक message दिखाई देगा कि हमने आपका YouTube चैनल डिलीट कर दिया है क्योंकि आपकी YouTube चैनल पर ऐसा content डला था जो की बच्चों के लिए उपियोगी नहीं है इस परकार से लिखा हुआ आएगा और आपका YouTube चैनल सहीद content भी डिलीट हो जाएगा रही ही आप यह गलती तो नहीं कर रहे है दोस्तों इस बात को आपको ध्यार रखना है और इस setting को कैसे सुधारना है आपको अपनी YouTube स्टूडियू माना है लेट साइट में setting में जाना है और अपनी चैनल बाले option में आना है और advanced setting में जाना है यहाँ पर आपको यह option देखना है वही देखियो ध्यान से यहाँ पर आपको तीन option दिखाई दे रहे होगे एक option है yes set this channel as made for kids I always upload content that made for kids आप इदर देख सकते हैं कि यह option सीधा दिया हुआ है कि भई हां मैं video बच्चों के लिए upload करता हूं और हमेशा content बच्चों के लिए बनाता हूं तो दोस्तों इस परकार से पहला बाला option है दूसरा option है कि भई नहीं मैं बच्चों के लिए video upload नहीं करता हूं और मैं कभी भी बच्चों के लिए video upload नहीं करता हूं इस परकार से ये दूसरा सिलेक्ट है दूस्तो 99% यूटुबर्स ये दूसरा ओप्सन ही सिलेक्ट करते हैं अगर आप बच्चों के लिए व्यूडियो बनाते हैं चोटे चोटे बच्चों के लिए चोटे चोटे बच्चों को पढ़ाने के लिए या पर कुछ खेल किलोने जैसे व्यूड के जो बच्चे हैं बे देख सकें या फिर बे देखते हैं या फिर आप ऐसा content डालते हैं जिससे बच्चे ना देख पाएं तो आपको यही select करना चाहिए यह दूसरा बाला option तो दोस्तों यहाँ बहुत ही important setting है जिससे बहुत लोग नहीं करते हैं और सबसे बड़ी गलती कर बैठते हैं जिसकी बज़े से उनका चैनल कभी भी YouTube की दुनिया से remove हो सकता है इसलिए आपको इस setting जरूर करना चाहिए अगर आप बच्चों के लिए बनाते हैं तो yes हाँ मैं बच्चों के लिए बनाता हूँ दूसरा वाला option सेलेक्ट कर सकते हैं अगर आप बच्चों के लिए नहीं बनाते हैं जैसे कि आप अगर technology news के अलाबा experiment बगरा करते हो science बगरा तो भई आपको यही सेलेक्ट करना है यह वाला नो वाला नो सैट इस चैनल एज format for kids ओके तो यही सेलेक्ट करना है ध्यान से और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है और सैप पर के लिए कर दीना है तो आपको यह बात समझ में आ गई होगी दोस्तो तीसरी सबसे बड़ी गलती बहुत लोग यह सोचते हैं कि हम YouTube पर कुछ भी डालेंगे सबको चलेगा कोई प्रोलम नहीं है बहुत से लोग यह सोचते हैं कि हम जो content डालना चाहते हैं बैसा content पहले से YouTube पर बहुत डला हुआ है लेकिन आपने कभी सोचा है कि बहुत content तो डला है लेकिन क्या उनका YouTube चैनल सक्सेज हुआ है या उनकी YouTube चैनल पर एड चल रहे है दोस्तो इस बात पर कोई ध्यान नहीं देता बलकि यह सोचते हैं कि इस परकार का content YouTube पर चल रहा है ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तो मैं कहना चाहता हूँ danger content को लेकर हाँ दोस्तो बहुत से लोग यह सोचते हैं कि हम कुछ भी डालेंगे लोग देखेंगे अच्छी बात देखेंगे दोस्तो मैं कहरा हूँ danger content की हाँ दोस्तो इतना danger content की कोई देखना सके जैसे की bleeding हाँ दोस्तो किसी आपने देखा होगा तो बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि भी कहीं पर आपसी लडाई जगणा चल रहा हो तो उसका video record करके बहुत से लोग डाल देते हैं YouTube पर अपना YouTube channel बन प्रोलम पहली बात तो आपके उस video पर कभी भी रुपए नहीं मिलेंगे क्योंकि वह यलो डॉलर हो जाएगा दूसरी सबसे बड़ी बात कि अगर कोई प्रोलम होई उस लडाई जगणे को लेकर तो सोच लेना कि आपके लिए सबसे बड़ी समस्या कड़ी हो जाएगी क्य अगर आप इस परकार से कोई video डालते हो तो ऐसे video से आपके youtube चैनल का montation तक नहीं होगा और दूसरी सबसे बड़ी बात अगर आप ऐसे video डालते हो जिन video से दोस्तों blooding हो रही है या किसी का खोलने कल रहा है या कुछ हो रहा है या किसी की only cut लगी है या नाखुन तूट ग होगा और एक दूसरी बात कि आपका youtube चैनल कभी भी डिलीट हो सकता है दोस्तों आपने बहुत सारी video देखेंगे बहुत से लोग दिखाते हैं ऐसी चीजे लेकिन क्या आपने सुचा है उनका channel का montation होगा है या नहीं होगा है नहीं होगा है दोस्तों अगर आप add को देखक लाब उठा रहा है सभी लोगों से क्योंकि जांतातर सभी लोग आते हैं सौक में लेकिन दोस्तों बिची हो जाते हैं इस youtube चैनल पर video बनाने में जो लंबे समय तक कांग करता है वह success हो जाता है और जो अधूरा छोड़ देता है वह दोस्तों फिलॉप हो जाता है अगर आ आप ऐसा content डाल रहे हैं तो ऐसा content डालना बंद कर दो मेरा यही कहना है और आप अपना topic change कर दो content change कर दो category change कर दो दोस्तों यहाँ आपके लिए सबसे बड़ी बात है अगर आपकी zero subscribe है तो आप इसके अलाबा दूसरा youtube channel बना लो अच्छा सा लेकिन इस प्रकार के content ना डाल तो दोस्तों यह थी सबसे बड़ी तीन गलतियां जो की बहुत youtuber करते हैं चाहे नए हो चाहे पुराने हो बहुत लोग तो ऐसे भी हैं जिनके अजारों में लाखों में सबस्क्राबर हैं बेबी इन तीन गलतियों में से एकनाई गलती कर बैठते हैं जिसकी वज़े से उनक यूटुब चैनल डिलीट भी हो जाता है या डिलीट हो सकता है अगर आप इन तीनों में से कोई भी ये गलती कर रहे हैं तो कभी भी आपका यूटुब चैनल डिलीट हो सकता है अगर गलती कर रहे हैं तो उसे सुथार लो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो कमेंट्स बोक झाल